तो पंचायत चुनाव का दंगल, मैं आपके साथ तमन्ना महाजन, लगातार सुबह से Surya Samachar की कवरेज और पल पल का अपडेट आप तक। एक घंटे का इंतजार और और फिर मतदान संपन्न हो जाएगा और कितना फीसद वोट कहां पर पड़ा ये अपडेट भी आपको मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल रुख बड़ी खबर का, चौसठ फीसदी अब तक कुल मतदान की खबर आ रही है। अब तक सबसे ज्यादा पंचकुला में इकहत्तर दशमलव छह फीसदी मतदान हुआ है और नूह की अगर बात करें तो सड़सठ दशमलव नौ फीसदी मतदान की खबर आ रही है। झज्जर में सबसे कम साठ दशमलव आठ फीसद मतदान। भिवानी की बात कर लेते हैं, बासठ दशमलव सात फीसदी मतदान हुआ है और एक घंटे में क्या प्रतिशत बढ़ेगा ये देखना होगा और वो भी अपडेट आप तक Surya Samachar पहुंचाएगा। Surya Samachar की पहली नजर सबसे पहले आप देखेंगे Surya Samachar पर अपडेट।
तो पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आपको बता दें कि प्रदेश के नौ जिलों में पंचायत चुनाव हो रहे हैं और ऐसे में अब से कुछ ही देर बाद वोटिंग खत्म हो जाएगी और देखना यही होगा कि वोट परसेंटेज जो है वो कितना पहुंचता है, क्योंकि प्रदेश के नौ जिलों से ऐसी तस्वीरें सामने आई है जहां पर लगभग सभी लोगों ने वोट के लिए अपने वोट का इस्तेमाल किया और लंबी कतारें देखने को मिली, खासा उत्साह देखने को मिला और स्थानीय मुद्दे जो है उनको लेकर वोट किया गया। तो झज्जर में सबसे कम मतदान रहा, वहीं पंचकुला में सबसे ज्यादा मतदान किया गया।
तो भिवानी में बासठ दशमलव सात फीसदी मतदान हुआ है। एक घंटे का इंतजार और और फिर मतदान संपन्न हो जाएगा। हम आपको बता दें कि सुबह से ही लोग लंबी कतारों में खड़े हुए हैं और जो लोग अब कतारों में खड़े हुए हैं वो एक घंटे के अंदर अंदर अपना वोट दे सकते हैं, अपना मत का प्रयोग कर सकते हैं। नौ जिलों में आज वोटिंग थी और नौ जिलों के वोटिंग में आज कितना परसेंटेज आया है वो हम आपको बताएंगे। फिलहाल जो खबर हमारे पास आ रही है, हम आपको बता दें कि झज्जर में सबसे कम साठ दशमलव आठ फीसदी मतदान हुआ है।
तो लगातार हमारे सहयोगी जो है वो ग्राउंड जीरो पे मौजूद हैं और पल पल का अपडेट हम हम तक पहुंचा रहे हैं। आपको बता दें कि यमुनानगर से सुनील हमारे साथ जुड़े हैं, जींद से परमजीत हमारे साथ जुड़े हैं, नूह से नीरज हमारे साथ नीरज जुड़े हैं और झज्जर से प्रदीप हमारे तक लगातार पल पल की अपडेट पहुंचा रहे हैं। आपको बता दें कि प्रदेश के नौ जिलों में पंचायत चुनाव हो रहे हैं, पहले चरण के पंचायत चुनाव किए जा रहे हैं और लंबे इंतजार के बाद करीब करीब पौने दो साल हो गए हैं, लंबा इंतजार है और लोगों को इस मौके का खास इंतजार था और लोगों ने खासा उत्साह दिखाया, बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और भारी संख्या में वोटिंग जो है हर जिले में की गई।
तो चौसठ फीसदी मतदान, अगर कुल मिलाकर नौ जिलों का मतदान देखें तो चौसठ फीसदी मतदान हुआ है। अब तक सबसे ज्यादा जो है पंचकुला में दर्ज किया गया है इकहत्तर दशमलव छह फीसदी। और माना यही जा रहा था, सुबह से ही हम लगे हुए थे और आपको बता भी रहे थे कि पंचकुला में शाम ढलते ढलते यानी कि छह बजते बजते हो सकता है कि पचहत्तर फीसदी मतदान दर्ज किया जाए।
तो आपको बता दें कि नौ जिलों के इकसठ ब्लॉक में मतदान किया जा रहा है और ऐसे में देखना यही होगा कि शाम तक ये परसेंटेज कब तक, कहां तक पहुंचती है।
तो आपको बता दें कि सुबह सात बजे से वोटिंग हो रही है और अब छह बजे तक मतदान किया जाएगा और देखना यही होगा कि वोट परसेंटेज जो है वो कहां तक पहुंचता है। इकसठ ब्लॉक के लिए एक हजार चार सौ तिरपन सीटों के लिए चुनाव हो रहा है। पहले चरण का मतदान हो रहा है। बाईस जिलों में तीन चरणों में मतदान होगा और पल पल की अपडेट के लिए हमारे सहयोगी ग्राउंड जीरो पे मौजूद है। आपको बता दें यमुनानगर से सुनील हमारे साथ बने हुए हैं, जींद से परमजीत हमारे साथ बने हुए हैं और नूंह से नीरज हमारे साथ बने हुए हैं, झज्जर से प्रदीप हमारे साथ बने हुए हैं। सबसे पहले आ, मैं यमुनानगर जाती हूँ सुनील के पास। सुनील, आ, क्या कुछ अपडेट मिल पा रहा है?
जी, आपको बता दूं कि छह बजे तक मतदान होना है। इस वक्त हम देवधर गांव में खड़े हैं, जहां पर आपको तस्वीरें दिखाऊंगा। अभी जो है लंबी लंबी लाइनें यहां पर लगी हुई हैं, क्योंकि सुबह से ही यहां पर मतदाता पहुंच रहे थे। गांव वालों का कहना है कि यहां पर करीब पच्चीस सौ वोटें हैं। आपको दिखाऊंगा तस्वीरें यहां पर किस तरह से दोनों तरफ जो है लंबी लंबी जो है यहाँ पर लाइनें लगी हुई हैं। आप यहाँ पर तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी भी सैकड़ों लोग जो है मतदान के लिए खड़े हैं।
जी।
आपको बता दूं कि यमुनानगर में करीब सत्तर फीसदी अभी तक मतदान हो चुका है। प्रशासन ने अंदाजा लगाया था कि सत्तर फीसदी इस बार मतदान होगा, लेकिन अभी एक घंटे की मतदान प्रक्रिया अभी भी बाकी है।
सुनील, क्या सुबह ज्यादा भीड़ देखने को मिली या अब ज्यादा भीड़ देखने को मिल रही है?
तो यह जो है अंदाजे से भी कहीं ना कहीं ज्यादा जो है इस बार जो है पिछले सालों के मुकाबले जो है ज़्यादा मतदान देखने को मिल रहा है। आप मेरे पीछे तस्वीरों में साफ देख भी रहे होंगे कि अभी जो है मतदाताओं में अच्छा खासा उत्साह है और लंबी लंबी लाइनें लगाकर अभी भी लोग जो है लगातार मतदान के लिए खड़े हुए हैं। वहीं आपको बता दूं कि जिस गांव में हम हैं यहाँ पर इनका कहना है कि यहाँ पर पच्चीस सौ वोट हैं, लेकिन सिर्फ दो ही बूथ हैं, जबकि यहाँ पर चार बूथ होने चाहिए थे। इसी वजह से जो है यहाँ पर जो है मतदाताओं को इंतजार करना पड़ रहा है।
हम्म, चलिए आप बने रहिएगा हमारे साथ।
जी।
रुख करते हैं झज्जर का, जहां से हमारे संवाददाता प्रदीप धनखड़ इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। प्रदीप, सुबह का सात बजे का समय था जब आप वहां से जुड़े थे और आते आते छह बजने वाले हैं। सुबह सात से अब तक छह बजे में कितना फीसद मतदान हुआ और लोगों में क्या वैसे ही उत्साह देखने को मिल रहा है या फिर अब भीड़ जो है कम हुई है?
जी बिल्कुल, झज्जर जिले में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान चला है, लेकिन सुबह के समय ही मतदान जो है वो काफी धीमी गति से चल रहा था। दिन में थोड़ा सा जोर पकड़ा, लेकिन अब भी इक्का दुक्का व्यक्ति ही मतदान केंद्र के अंदर जा रहा है। इस वक्त मैं आपको तस्वीरें दिखाता हूं कि जो कुछ बुजुर्ग, बुजुर्ग महिलाएं हैं उन्हें घर से लेकर आए हैं लोग, ताकि वो मतदान केंद्र के अंदर जा सके और अपने मताधिकार का प्रयोग कर सके। सुरक्षा कर्मचारी इनके आईडी कार्ड चेक करके ही अंदर जाने दे रहे हैं। इसके बाद वे बूथ के अंदर जाएंगे और अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। झज्जर जिले में सबसे कम अब तक अगर बात की जाए तो इकसठ प्रतिशत के आसपास मतदान हो पाया है, जो काफी, काफी पिछले बार के मुकाबले बेहद कम है।
जो वोटर है उनमें उत्साह की कमी भी देखने को मिली, क्योंकि यह जो मतदान है काफी भारी मात्रा में होना चाहिए था, क्योंकि पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव काफी समय से अटके हुए थे। इसके बावजूद भी लोग जो हैं वो अपने घरों से नहीं निकल पाए और काफी कम संख्या में ये मतदान हुआ है। बाकी अगर पूरे झज्जर जिले की बात की।
जी प्रदीप, आप बने रहे हमारे साथ। हमारे सहयोगी जींद से परमजीत भी जुड़े हुए हैं। परमजीत, आपके पास आऊंगी, किस तरीके की तस्वीरें देखने को मिल रही है? क्या सुबह की तस्वीर में और अब की तस्वीर में फर्क नजर आया?
बिल्कुल अनु, देखिए लगातार सुबह से ही जो वोटरों में जोश देखने को मिल रहा है और अब जो है शाम के पाँच बज चुके हैं, करीबन एक घंटा और पेंडिंग है, उसके बाद जो है गेट बंद हो जाएगा और वोटिंग खत्म हो जाएगी। तो अभी भी जो है लोगों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। हालांकि मैं जींद जिले के अगर मैं आपको बताऊं तो करीबन बासठ प्रतिशत अब की बार पोलिंग हुई है, तो लोगों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। पंचायती चुनाव का लोग काफी लंबे समय से जो है इंतजार कर रहे।
चलिए प्रदीप, आप बने रहिएगा, किसी तकनीकी खराबी के कारण हम तक आवाज नहीं पहुंच पा रही है। फिलहाल हम आपको बता दें कि जगह जगह हमारे संवाददाता लगातार बने हुए हैं, नौ जिले और हमारे संवाददाता भी तमाम बूथों पर बने हुए हैं और पल पल का अपडेट हम तक पहुंचा रहे हैं। हमारे साथ तमाम रिपोर्टर्स जुड़े हुए हैं और दीपक गौतम भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। दीपक गौतम के पास चलते हैं। दीपक, आपसे जानना चाहेंगे क्या अपडेट है आपके पास, फिलहाल कितना प्रतिशत वोटिंग हुआ है जिस बूथ पर आप खड़े हैं? तो हमारी आवाज दीपक तक नहीं जी जी जी
देखिए, बिल्कुल मैं आपको बताऊं कि छः बजे का अभी तक का वक्त है, छः बजे तक ये पूरा का पूरा चुनाव होना है और आ, इसका एक नियम रहता है चुनाव आयोग का कि आमतौर पर जैसे ही छः बजते हैं उस समय तक लाइन में जितने लोग खड़े होते हैं उन लोगों को कंप्लीट तौर पर पहले मतदान कराया जाता है, उसके बाद ही मतदान की जो प्रक्रिया है ये खत्म होती है। तो अभी छः बजने में समय है और कुछ देर बाद ये मतदान की जो प्रक्रिया है ये खत्म होने में आएगी। लेकिन उससे पहले हम लोगों से Surya Samachar की ओर से लगातार अपील चूँकि हम सुबह से कर रहे हैं और अब एक बार फिर हम ये अपील कर रहे हैं कि आप जाइए, अब मतदान का प्रयोग कीजिए, क्योंकि आप ही अपनी सरकार को चुनेंगे, आप ही अपने इलाके की समस्याओं को खत्म करेंगे और जब आप अपने अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे तो इसके बाद आपका ही फायदा होने वाला है, क्योंकि आप ही ये तय करेंगे कि आपके इलाके का विकास कार्य किस तरीके से हो। अगर मैं आपसे बात करूं तो पूरे Haryana की अगर मैं आपसे बात करूं तो जिस तरीके का माहौल हम सुबह से देख रहे हैं, गिनती की दो जगह को छोड़कर, जैसे नूह से जो खबर आ रही है, नूह से खबर ये आ रही है कि वहाँ पर पथराव देखने को मिला है, कई जगह पथराव, एक जगह पथराव हुआ है, काफ़ी हंगामा हुआ, जिसके बाद पुलिस बल मौके पर पहुंचा, पुलिस ने वहां पर काबू पाया है, लेकिन माहौल वहां तनावपूर्ण बना हुआ है। दोपहर के बाद ये स्थिति बिगड़नी शुरू हुई थी और माहौल वहां तनावपूर्ण बना हुआ है। इसके अलावा महेंद्रगढ़ की बात करें तो महेंद्रगढ़ में एक गांव ऐसा है जहां के सरपंच पद का उम्मीदवार गायब हुआ, उसके बाद गांव वालों ने साफ तौर पर इनकार कर दिया कि भाई वो किसी भी तरीके से वोटिंग नहीं करेंगे, वोट नहीं करेंगे। तो उस गाँव के दो गाँव हैं जहाँ पर पूरी तरीके से, एक गाँव है महेंद्रगढ़ का जहाँ उन्होंने वोटिंग नहीं की। इसके अलावा जींद की बात करें तो जींद के दो गाँव हैं जहाँ पर नेशनल हाईवे बन रहा था, नेशनल हाईवे को लेकर कुछ गाँव के लोगों की नाराजगी थी और उन्होंने अपनी शिकायत दर्ज कराई और उन्होंने साफ तौर पर मतदान करने से इनकार कर दिया।
जी
तो ये तीन जगह जो मैंने आपको बताई, दो जगह दो गांव जींद के, इसके अलावा।
जी दीपक, आप बने रहे हमारे साथ। हमारे एसोसिएट एडिटर राज ठाकुर भी जुड़ चुके हैं। राज, आपके पास आऊंगी क्योंकि जिस तरीके से लोगों में उत्साह देखा गया, जोश देखा गया, भारी संख्या में मतदान हुआ है, अगर ओवरऑल बात करूं तो किस तरीके की नौ जिलों में किस तरीके की वोटिंग हुई है?
बिल्कुल, देखिए पंचकुला में सबसे ज़्यादा वोटिंग हुई है और इकहत्तर फीसदी से ज़्यादा वोटिंग पंचकुला में हुई और कह सकते हैं आप कि पंचकुला से ये उम्मीद भी की जा रही थी कि वहाँ से सबसे ज़्यादा वोटिंग होगी और कुछ वैसा ही हुआ भी।
जी।
अगर आप पूरे Haryana के परिप्रेक्ष्य में बात करेंगे तो इन नौ ज़िलों में एवरेज के हिसाब से चौंसठ फीसदी कुल मतदान हुआ है, जिसे आप अच्छा मतदान कह सकते हैं। और अच्छा इसलिए क्योंकि अभी भी तकरीबन पैंतालीस से पचास मिनट का वक्त बचा है जब लोग अपने मत का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर कुछ लोग लाइन्स में होंगे तो वो छः बजे के बाद भी अपने मत का इस्तेमाल करते रह सकते हैं, लेकिन छः बजे के बाद वोटिंग के लिए कोई भी लाइन में आकर खड़ा नहीं हो सकता। तो कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि Haryana के लिहाज से बेहद बेहद महत्वपूर्ण था। लंबे वक्त के बाद चुनावों की जो आहट थी उसके बाद ये चुनाव हो रहे हैं और नौ जिलों में पहले चरण में ये चुनाव हो रहे हैं। इसे अलग अलग तरीके से बांटा गया था, जैसा जिक्र अभी मेरे सहयोगी दीपक कर रहे थे कि नूह में पथराव हुआ और कुछ जगह पर छुटपुट घटनाएं देखी गई, कहीं पर ईवीएम खराब हो गई, इस तरीके की चीज़ें हुई। इसके लिए हालांकि चुनाव आयोग की तरफ से पहले से कमर कसी
लेकिन राज, कई जगह इस तरीके की तस्वीरें भी सामने आई जहां पर लोगों ने अपनी मांगों के लिए जो है इन चुनावों का बहिष्कार किया। हालांकि लंबे समय से लोग इंतजार कर रहे थे कि ये मौका कब आएगा, लेकिन अपनी मांगों पर अड़े रहे और वोट नहीं किया।
बिल्कुल, और और हम देखते हैं कि ये सिर्फ छोटी सरकार के चुनावों में नहीं, बड़ी सरकार के चुनावों में भी होता है। और आप देखेंगे अमूमन कि विधानसभा चुनाव के दौरान भी इस तरीके की तस्वीर सामने आती है जब लोग इनकार कर देते हैं वोट देने से कि हम वोट नहीं देंगे क्योंकि हमारी जो लंबित मांगे हैं उन मांगों को नहीं माना जा रहा है।
जी।
और जब ऐसा होता है तो समझने वाली बात ये कि जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं परेशान है, त्रस्त है ऐसी चीज़ों से जो लगातार वो मांग कर रहे हैं और वो नहीं हो पा रही है। आप अगर इन नौ ज़िलों की बात करेंगे तो बहुत से संवेदनशील और अति संवेदनशील बूथ्स बनाए गए थे, बहुत सी ऐसी जगह बनाई गई थी और उसी उसी के तहत हमने देखा भी कि कई जगह पर पथराव की स्थिति भी दिखी। और जिसका जिक्र आप कर रहे हैं कि आ, किस तरीके से कुछ जगहों पर ऐसी तस्वीरें सामने आई जहां पर लोगों ने कहा कि हम मत का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये लोकतंत्र के लिए आ, बहुत अच्छी तस्वीर तो नहीं रहती, लेकिन फिर भी जो नुमाइंदे, जो उम्मीदवार और जो नेता चुनाव मैदान में उतरते हैं उन्हें इस बात को समझना होगा कि जो लोग हैं जो अपने मत का इस्तेमाल करते हैं और मत का इस्तेमाल करके आपको चुनते हैं, उन चुने हुए नुमाइंदों को चुनने के लिए वो वोट तभी करेंगे जब उन्हें लगेगा कि वाकई में उससे कोई निष्कर्ष भी निकलेगा। तो हमारी भी अपील यही, और चुनाव आयोग भी लगातार ये कहता है, इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर्स भी बनाए जाते रहे हैं। हम देखते रहे हैं कि जो लोगों को चुनाव में अपने मत का इस्तेमाल करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं और उस प्रोत्साहन के तहत लोग वोट करते हुए नजर भी आते हैं। लेकिन जहां जहां पर भी ये तस्वीर सामने आई कि लोगों ने अपने मत का इस्तेमाल नहीं किया, ये लोकतंत्र के लिए एक अच्छी कहानी तो नहीं। जी
जी, लोकतंत्र के लिए अच्छी कहानी नहीं है, लेकिन राज, जैसा कि हम बात कर रहे थे, हमारे संवाददाता दीपक गौतम से, तो वो बता रहे थे कि कुछ गांव ऐसे भी हैं जहां पर निर्विरोध तरीके से चुनाव लिए गए, यानी कि आपस के तालमेल से, आपस की राय मशवरा करके ये बता दिया गया कि हम इसको अपना पंच या सरपंच चुनेंगे, प्रधान चुनेंगे, वो बता दिया गया। क्या इन्हें हम, इन चुनाव को हम फेयर और एकदम सटीक चुनाव कर कह सकते हैं? जिस तरह से आप कह रहे हैं कि ये अच्छी खबर नहीं है जहां पर विरोध किया जा रहा है, क्या डेमोक्रेसी में ये काफी हद तक ठीक बैठता है?
बिल्कुल, देखिए इसे आप कह सकते हैं कि सामाजिक भाईचारा और गांव में आपसी तालमेल कितना बेहतर, उस पूरे इलाके में तालमेल कितना बेहतर जहां पर निर्विरोध किसी को चुन लिया जाता है। तो एक एक बुरी कहानी लोकतंत्र के लिए जिसका जिक्र हमने किया, लेकिन ये एक अच्छी कहानी जिसका जिक्र आप कर रहे हैं। लगातार पूरे दिन ये खबरें हम अपने दर्शकों को दिखाते रहे हैं कि बहुत सी ऐसी जगह जहाँ पर निर्विरोध जो है वो चुन लिया गया और कोई सामने से कैंडिडेट खड़ा ही नहीं हुआ, यानी आप अकेले थे और आपको बिना चुनाव के ही, बिना मत के ही जीता हुआ घोषित कर दिया गया। और ये तस्वीर सिर्फ Haryana के इन छोटे चुनावों की नहीं, हम देखते हैं कि और जगहों पर भी ऐसी छोटी सरकार के चुनाव के लिए बहुत जगह से ऐसी खबरें सामने आती है। और इस इस कहानी को हम कह सकते हैं कि ये लोकतंत्र के लिए भी अच्छी कहानी और समाज में आपसी भाईचारे की एक मिसाल भी पेश करती है जब जब इस तरीके की तस्वीरें, इस तरीके की कहानी किसी भी क्षेत्र से, किसी भी राज्य से सामने आती है। जी
राज, क्योंकि बस करीब करीब कहा जा सकता है कि 45 मिनट और और उसके बाद चुनाव जो है, मतदान जो है वो संपन्न हो जाएंगे पहले फेज के। कितना प्रतिशत वोटिंग माना जाए कि Haryana में होगा?
देखिए, सत्तर प्रतिशत को ये पूरा का पूरा फेज़ छू सकता है क्योंकि चौंसठ फीसदी अब तक ऑन एंड एवरेज हो चुका है। और आप आप कहें कि अगर ये सिक्सटी सेवन, सिक्सटी एट परसेंट तक भी जाता है तो इसे एक बेटर परसेंटेज कहा जा सकता है कि छोटी सरकार के चुनाव में भी जो लोग हैं वो लगातार सामने आए और उन्होंने अपने मत का इस्तेमाल किया। तो ये ये आप कह सकते हैं कि जो तकरीबन पैंतालीस मिनट का समय बचा है, अगर इसमें तीन से चार परसेंट भी ये परसेंटेज बढ़ती है तो ये एक अच्छी परसेंटेज कही जा सकती है। और जिस तरीके से जिक्र आप कर रहे थे कि बहिष्कार चुनावों का हो रहा है, तो नारनौल और जींद से ये कहानी सामने आई और कहीं ना कहीं ये कहानी जैसा जिक्र हमने किया कि बेहतर तो नहीं, लेकिन सोचना होगा जो वहाँ के नुमाइंदे भी है, जो वहाँ पर लोग हैं, जो मौजिज़ लोग हैं कि क्या बहिष्कार करने से आपके पास आपके पास वो चीज़ें आ जाएंगी जिसका जिसके लिए आप चाह रहे हैं।
जी
तो जींद और नारनौल यानी महेंद्रगढ़ में नारनौल, इन इन इलाकों को, इन ज़िलों को ये ज़रूर सोचना होगा कि अगर आप अपने मत का इस्तेमाल नहीं करते तो आप किसके लिए मुश्किलें बढ़ा रहे हैं, क्या उससे आपको कुछ वाकई में हासिल होने वाला है, क्या क्या ऐसी तस्वीर निकलकर सामने आने वाली है जिससे आपको कुछ फायदा हो।
जी और राज, खास बात यह है राज, एक और बात, एक और जानकारी चाहेंगे, क्योंकि जिस तरीके से आप भी ग्राउंड जीरो पे मौजूद हैं, आपने भी देखा कि किस तरीके से लोग बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं, वोटिंग कर रहे हैं, तो क्या 2024 का हम सेमीफाइनल कह सकते हैं इसे?
देखिए 2024 के लिए तो जो भी चीज़ें पहले होंगी उसे लगातार सेमीफाइनल ही कहा जाएगा। और आप इन चुनावों को सेमीफाइनल इसलिए कह सकते हैं क्योंकि अब आदमपुर का चुनाव भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं है और आदमपुर से ठीक पहले दो तारीख को पंच सरपंच के चुनाव भी होने हैं।
जी।
तो ऐसे में इन चुनावों को भी आप सेमीफाइनल कह लीजिए, आदमपुर के चुनाव को भी आप सेमीफाइनल कह लीजिए। और हम इस वक्त जो है आदमपुर में ही है, इन तमाम चुनावों का विश्लेषण कर रहे हैं और इस वक्त हम आदमपुर के सारंगपुर गाँव में मौजूद है, जहाँ पर कुलदीप बिश्नोई से लेकर तमाम लोग आए। ये एक बिश्नोई बिश्नोइयों का गांव है जहां पर बिश्नोई समाज के लोग रहते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चुनावी माहौल पूरे तरीके से सजा हुआ है। आ, हम खुद भी अलग अलग जगहों पर जा रहे हैं आदमपुर में और अलग अलग क्षेत्र में जाकर नब्ज टटोलने की कोशिश कर रहे हैं कि जो सेमीफाइनल है पंच सरपंच से लेकर जिला परिषद चुनाव से लेकर आदमपुर के उपचुनाव तक, इन चुनावों में क्या तस्वीर नजर आ रही है। और जब लोग वोटों का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँच कर करते हैं तो ये तस्वीर लोकतंत्र के लिए एक अच्छी तस्वीर कही जा सकती है। लेकिन एक और तस्वीर जिसका मैं जिक्र करना चाहूँगा, आप देखेंगे तो ऑल ओवर तो चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से खत्म हुए, लेकिन नूह में जिस तरीके से दो जगहों पर झड़प हुई, पत्थरबाजी तक हो गई, उसके उसके लिए किस तरीके से कंट्रोल्ड मैकेनिज्म की ज़रूरत है, चुनाव आयोग जिसकी बात लगातार करता है, तो क्या क्या सुविधाएं, क्या सुरक्षा जो मुहैया करवाई जानी चाहिए थी, क्या वहां पर वो पूरी नहीं थी, क्यों ये घटनाएं हुई, क्यों इस तरीके की चीज़ें घटी जहां पर पथराव की स्थिति, पथराव की नौबत आ गई।
जी। जी। वही राज बात यही करेंगे क्योंकि जिस तरीके से हम भी अपने दर्शकों को सुबह से ये दिखा रहे थे कि किस तरीके से मुस्लिम बाहुल इलाका है और लोग कम वोट करते हैं वहां पर, लेकिन सुबह से शांतिपूर्ण मतदान वहां पर हो रहा था और लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, सबसे ज्यादा वोटिंग परसेंटेज वहां से सामने आई है। तो ऐसे में शाम होते होते तस्वीर कुछ और ही नजर आई।
बिल्कुल तस्वीर कुछ और नज़र आई, लेकिन हमें ये भी मानना होगा कि कोशिश ज़रूर थी कि इस तरीके की चीज़ें ना हो। और हमने देखा कि एडीजीपी लेवल के अधिकारी जो है वो मुआयना कर रहे थे अलग अलग जगहों का, और यमुनानगर से लेकर अलग अलग जगहों पर पंचकुला में भी इसी तरीके की तस्वीर सामने आती रही, जहाँ पर जो ऑफिशियल्स थे, पुलिस ऑफिशियल्स भी उनमें आप कह सकते हैं, वो वो लगातार इस तरीके की जगहों पर जा रहे थे जहाँ पर कोई भी, जहाँ पर अति संवेदनशील बूथ थे वहाँ कर भी वो रुख कर रहे थे। तो आप आप कह सकते हैं कि कोशिश ज़रूर की शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव करवाए जाएं, बहुत हद तक शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव रहे भी, लेकिन खासतौर पर जो नूह का जिक्र मैं कर रहा हूँ, बार बार कर रहा हूँ, वो इसीलिए कर रहा हूँ कि इन जगहों पर पथराव की जैसी नौबत आई, ये नहीं आनी चाहिए थी और एक कंट्रोल्ड मैकेनिज्म की बहुत ज़्यादा ज़रूरत इस तरीके के चुनावों के लिए।
जी।
इंपॉर्टेंट क्यों है ये? इंपॉर्टेंट इसलिए कि आने वाले वक्त में और इसी तरीके से अभी डेट से चुनावों की, पहले चरण का ये चुनाव था, दो तारीख को भी पहले चरण का चुनाव होना है, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप कंट्रोल्ड मैकेनिज्म पर ज़रूर जाएं। जी
हाँ, लेकिन राज बात करूंगी क्योंकि आ, जिस तरीके से कई जगह इस तरीके की घटनाएं भी देखने को मिली, तो क्या दूसरा चरण का जब आ, मतदान होगा तो पुलिस के सामने कौन सी बड़ी चुनौतियां होगी?
बिल्कुल, देखिए अभी तो पहले चरण की अगर आप बात करेंगे तो दो तारीख को पंच सरपंच के चुनाव भी बचे हैं और वहां पर भी ये ज़रूरी रहेगा कि इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ अच्छे तरीके से किया जा सके।
जी।
चुनाव आयोग का रोल बहुत अहम रहता है और चुनाव आयोग के साथ जो पुख्ता प्रबंध पुलिस की तरफ से किए जाते हैं उन पुख्ता प्रबंधों की निगरानी बहुत ज़रूरी होती है और कैसे ऐसे ऐसे लोगों को जो समाज में कहीं ना कहीं भ्रम की स्थिति पैदा करना चाहते हैं या फिर अराजक जो तत्व है उन तत्वों पर कैसे कंट्रोल किया जाए, समाज में आप कहें अराजकता ना फैले, माहौल ख़राब ना हो, ये बहुत ज़रूरी है। और लोगों को एक सुरक्षित माहौल देना उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर असुरक्षा की भावना पनपेगी तो वो लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं रह सकता। और जो जो नूंह से तस्वीर सामने आई वो और किसी भी ज़िले में आने वाले वक्त में पहले चरण से लेकर दूसरे चरण और दूसरे चरण से लेकर तीसरे चरण तक में सामने ना आए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
जी
हम्म आ, बिल्कुल। और राज, लेकिन ये कहना भी यहाँ पर जरूरी होगा और ये कहना गलत नहीं होगा कि इस बार की वोटिंग परसेंटेज अच्छी मिली है।
बिल्कुल कहा जा सकता है, कहा जा सकता है। और जब आप चौंसठ पैंसठ फीसदी के आसपास रहते हैं तो उसे आप अच्छी परसेंटेज कह सकते हैं। हालांकि ये परसेंटेज और ज़्यादा बढ़ेगी और इससे इससे बढ़ती है तो ये बेहतरी की तरफ एक कदम कहा ज़रूर जा सकता है। लेकिन इसके साथ साथ देखने वाली बात ये भी रहेगी कि जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ेंगे वहाँ पर लोगों का इंटरेस्ट कितना रहता है, किस तरीके से उसे उसे केटर किया जाता है। और हम ये भी देख रहे हैं कि आज का दिन तो रविवार का दिन था इसलिए छुट्टी थी, लेकिन दो तारीख को भी बहुत सी जगहों पर जहां जहां चुनाव है वहां पर छुट्टी का ऐलान किया गया है, यानी ऑफिशियली जो लोग दफ्तर जाते हैं उन्हें छुट्टियां दी गई है। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट ये कि जो लोग प्राइवेट जॉब्स में हैं वो अपने घर वापस लौटें, अपने मत का इस्तेमाल करें और एक ऐसी छोटी सरकार बनाने में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें जहां से आप बेहतर कल के लिए बेहतर समाज की नींव रख पाएँ। वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इन चुनावों में अगर अच्छे लोग चुनकर सामने आते हैं तो तो आप कह सकते हैं कि अच्छा समाज आपको मिल सकता है।
जी।
और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि हम देखते हैं कि जो ये पीढ़ी है ये पढ़ी लिखी पीढ़ी है। यहाँ पर आपको बहुत बहुत बार मिलेगा कि बहुत युवा लोग जो है वो पंच सरपंच बन जाते हैं, तो वो उस तरीके के लोग आते रहें और वो तभी मुमकिन होगा जब इसमें यूथ इंटरेस्ट शो करेगा और उस यूथ को आप कहें अट्रैक्ट करने के लिए चुनावों के बारे में।
बिल्कुल, यूथ इंटरेस्ट शो करेगा और युवा वर्ग अगर सामने आएगा तभी कुछ समाज के लिए फ्रूटफुल हो पाएगा। फिलहाल आप राज हमारे साथ बने रहिए। हमारे साथ नूह से हमारे संवाददाता नीरज अंबावता भी इस वक्त जुड़ चुके हैं। नीरज, आपसे जानना चाहेंगे कि अब कुछ ही पल बाकी हैं, करीब करीब आधा घंटा मान लीजिए, आधे घंटे बाद ये मतदान जो है संपन्न हो जाएगा, क्या तस्वीर?
जी बिल्कुल, तस्वीर देखिए, क्योंकि ये लोकतंत्र का अनोखा पर्व है और त्योहार है और ऐसे में हर कोई लगातार, अगर नूंह की बात करें तो सुबह से शांतिपूर्वक मतदान चल रहा था। लगातार जो लोग थे वो लाइनों में लगकर शांतिपूर्वक तरीके से अपने उम्मीदवार को जो है जिताने के लिए सुबह से लंबी कतारों में खड़े हुए थे, लेकिन जैसे ही चार बजे का वक्त हुआ तो नूंह के कई इलाकों में आपस में जो है झड़पें देखने को मिली, जिसमें अगर हम कहें तो सिंगरहेड़ी की बात करें तो वहाँ लोगों में आपस में जो है पथराव हुआ, दूसरा इंड्री ब्लॉक में पथराव हुआ, तो एक जो है खेडला गांव है उसमें भी आपस में लोगों के बीच झड़प देखने को मिली। और अगर हम घासेड़ा गांव की बात करें तो यहाँ भी जो बूथ नंबर उनसठ बनाया हुआ है उसमें भी लोगों के बीच आपस में जो है फर्जी वोट को लेकर झड़प हुई, लेकिन तस्वीरें एक से एक अनोखी तस्वीर, सुंदर तस्वीरें देखने को मिली। और अभी इस बूथ की मैं बात करूं, केवल एक मिनट पहले की बात है, हालांकि वो अपने दर्शकों को हम तस्वीर जरूर दिखाएंगे। एक अस्सी अस्सी वर्षीय बुजुर्ग बीमार आदमी थे, वो हालांकि कार में आए और उन्होंने इस पर्व में भी हिस्सा लिया और कार में लेटे हुए ही उन्होंने अपने वोट का प्रयोग किया। तो इस तरह की तस्वीरें इस अनोखा जो त्यौहार है, जो लोकतंत्र का पर्व है, उसमें देखने को मिलती है। और अगर मतदान प्रतिशत की बात करें तो कुल मिला के बात करें, क्योंकि सुबह से हम देख रहे थे नूंह के लोगों में लगातार उत्साह था और अनुमान अनु, अनुमान या फिर ये अंदाजा हम लगा सकते हैं कि तकरीबन जो है नूंह में सबसे ज़्यादा वोट प्रतिशत होगा।
जी
और ये शाम छः बजे के बाद जब वोटिंग खत्म हो जाएगी और जब उसके बाद तमाम आंकड़े जोड़े जाएंगे तो लगभग लगभग माना जा रहा है कि अस्सी फीसदी मतदान जो है वो नूंह में होगा।
जी नीरज, आपके पीछे मैं कुछ लोग देख सकती हूँ, मतदाता देख सकती हूँ, उनसे बातचीत करिए और जानने की कोशिश कीजिए कि क्या कुछ मुद्दे, कितना उत्साह, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ आधा घंटा और और उसके बाद चुनाव संपन्न हो जाएंगे, कितना खुश?
जी जी बिल्कुल, देखिए मेरे साथ कुछ वोटर भी हैं, उनसे जान लेते हैं कि आखिरकार आज लोकतंत्र का पर्व था और किस तरह से उन्होंने इस पर्व में हिस्सा लिया, कितना उत्साह था। आपसे जानना चाहूंगा जी, कितना उत्साह था और आप जो है सुबह से आपने देखी थी लगातार लोगों की भीड़ थी, किस तरह से क्या किन मुद्दों को लेकर आपने आज वोट किया?
भाई वोट कहा, हम तो तसल्ली से वोटिंग ही कर रहे हैं जी।
हम्म हम्म
भतीजो खड़ो वकील साहब, मैं कि राज हम शुक्र कर रहे हैं, बहुत अच्छी लड़ाई है ना भिड़ाई है बहुत इस तरह, लेकिन कुछ लोग ऐसे रहे जी ऊपर सुआ जाओ उनने हंगामा कर दियो और झगड़ा बन गए, अपने एक साइड में हो गई जनाब हम तो।
हम्म हम्म आपसे जानना चाहूंगा कि आज जो है लोकतंत्र का पर्व है, ऐसे में तमाम लोग इस वोटिंग में हिस्सा लेते हैं, आपने भी वोट किया, किन मुद्दों को लेकर किया और लगता है कि जो छोटी सरकार बनेगी वो मेवात की दशा और दिशा कहीं ना कहीं बदलने का काम करेगी?
जी बढ़िया वोटिंग हुई है, बढ़िया पोल हुआ गांव में, खूब बढ़िया तरह, कोई दिक्कत ना, कोई परेशान ना, एकदम कोई ऐसी छोट मोट लड़ाई थोड़ी जाकर कोई लड़ाई वड़ाई ऐसी कोई बड़ी बात ना, आपस में ही सब मिल के वोट डाली।
लड़ाई आप छोड़िए, क्या क्या मुद्दे रहने वाले हैं और क्या लगता है कि छोटी सरकार कितना विकास आपके गांव के साथ साथ नूंह का कराएगी?
जी विकास तो अब देखो जी, जो बनेगा पार्षद बनेगा, जो से बनेगा, विकास तो पूरा पूरा होएगा।
हम्म।
वली मोहम्मद बन गया तो पूरा पूरा विकास होएगा जी गाँव में।
चलिए नीरज, आप बने रहिएगा हमारे साथ, एक बड़ी खबर आ रही है, दीपक आप भी बने रहिएगा और राज आप भी बने रहिएगा। अपनी बड़ी खबर से दर्शकों को रूबरू करा दे, क्योंकि अब तक कुल मतदान जो है छियासठ दशमलव पांच फीसदी हो चुका है। अब तक सबसे ज्यादा पंचकुला में दर्ज किया गया है चौहत्तर दशमलव दो फीसदी मतदान। नूंह की बात करें तो उनसठ फीसदी हुआ मतदान और झज्जर में सबसे कम तिरसठ दशमलव दो फीसदी मतदान। भिवानी में चौसठ से चौसठ दशमलव आठ फ़ीसदी मतदान हुआ है, यानी कि नूह में सबसे कम हुआ है और पंचकुला में सबसे ज्यादा। तो पंचकुला में जैसा कि पहले भी माना जा रहा था कि शाम ढलते ढलते पचहत्तर प्रतिशत तक पहुँच सकता है, तो चौसठ दशमलव दो फीसदी हो गया है पंचकुला में और कुल छियासठ दशमलव पांच फीसदी मतदान हो चुका है कुल मिला के।
तो आपको बता दें कि अब तक कुल छियासठ दशमलव पांच फीसदी मतदान हुआ है और सबसे ज्यादा पंचकुला में चौहत्तर दशमलव दो फीसदी मतदान हुआ है। नूंह में अब तक उनहत्तर फीसदी मतदान हुआ है। झज्जर में सबसे कम तिरसठ दशमलव दो फीसदी मतदान हुआ है और भिवानी की बात करें तो चौसठ फीसदी मतदान जो है भिवानी में दर्ज किया गया है।
और एक और बड़ी खबर आ रही है, महेंद्रगढ़ की बात कर लेते हैं। पैंसठ दशमलव दो फीसदी मतदान दर्ज किया गया है। पानीपत में अब तक छियासठ दशमलव पांच फीसदी मतदान हुआ है। हम आपको बता दें कि जींद से खबर आ रही है कि छियासठ दशमलव एक फीसदी मतदान हुआ है। यमुनानगर की बात कर लें तो वहां पर भी अच्छा खासा प्रतिशत बहत्तर दशमलव तीन फीसदी, कैथल में चौसठ दशमलव छह फीसदी मतदान हुआ है, यानी कि सबसे कम नूह में और सबसे ज्यादा पंचकुला में इस वक्त दर्ज किया गया है। छह बजे तक चुनाव जो है संपन्न हो जाएंगे और उसके बाद जो तस्वीर है वो आपके सामने भी रख दी जाएगी। तो फिलहाल हम आपको बता दें कि महेंद्रगढ़ में पैंसठ दशमलव दो फीसदी मतदान और इसके अलावा जींद में तिरसठ फीसदी, यमुनानगर में उनसठ दशमलव पांच फीसदी मतदान हुआ है। तो कैथल में तिरसठ फीसदी मतदान हुआ है।
हाँ, चलिए राज हमारे साथ जुड़े हुए एसोसिएट एडिटर हैं। राज, मैं आपके पास आऊंगी क्योंकि इस बार खास चीज़ ये देखने को मिली, हर बार ये शिकायत रहती थी वोटरों की भी और पोलिंग बूथ पे भी ये शिकायत रहती थी कि फर्जी वोटिंग होगी, लेकिन पहली बार प्रदेश में पंचायत चुनाव जो है वो ईवीएम से करवाए गए। क्या पारदर्शिता जो है वो नजर आएगी?
बिल्कुल देखिए, ईवीएम पर ऐसा भी नहीं कि सवाल नहीं उठे हैं, लेकिन हर कोई आप अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से सवाल उठाता रहा है।
जी।
अगर आप बात करेंगे बीजेपी या कांग्रेस की तो जिस प्रदेश में जिसकी सरकार बनती है वो सवाल नहीं उठाता, लेकिन दूसरे लोग सवाल उठाते हैं। तो ईवीएम एक ऐसी प्रणाली तो है जहां से आप पारदर्शी तरीके से चुनाव करा पाएँ। और जो बड़ी खबर आपने दर्शकों को दी कि पंचकुला में सबसे ज़्यादा वोट परसेंटेज देखने को मिल रहा है, ये ये उम्मीद भी थी और कुछ वैसा ही होता हुआ नजर भी आया। एक आंकड़ा मैं अपने दर्शकों के साथ साझा करना चाहूंगा, जो सवाल शुरुआत में तमन्ना ने मुझसे पूछा भी था कि बहुत से ऐसे पंच सरपंच जिन्हें निर्विरोध चुन लिया गया, तो धनपत सिंह जिन्होंने पंचकुला में ही प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने ये आंकड़ा दिया था कि कितने पंच सरपंच और पंचायत समितियों के सदस्य हैं जिन्हें निर्विरोध चुन लिया गया है पहले फेज के लिए, तो उसका जिक्र मैं जरा कर देता हूं कि नौ जिलों में एक सौ जो सरपंच है उन्हें निर्विरोध चुन लिया गया था। वो पहले ही आपको पता चल जाता है क्योंकि वहां पर वोट कास्ट नहीं हुआ, उसे निर्विरोध चुन लिया गया। जबकि सत्रह हज़ार एक सौ अट्ठावन पंचों को निर्विरोध चुना गया। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सरपंचों को एक सौ तैंतीस सरपंचों को पहले चरण में निर्विरोध चुना गया, जबकि सत्रह हज़ार एक सौ अट्ठावन पंचों को निर्विरोध चुन लिया गया। और अगर आप बात करेंगे पंचायत समितियों की तो छप्पन उम्मीदवार ऐसे रहे पंचायत समितियों के जिन्हें निर्विरोध चुना गया। तो ये ये आंकड़ा कहीं ना कहीं ये बताता है कि जो लोकतंत्र का पर्व है उसे कुछ जगहों पर इस तरीके से भी मनाया गया कि वहां पर निर्विरोध जो कैंडिडेट्स थे वो निकलकर सामने आए और चुनाव से पहले ही उन्हें जीता हुआ घोषित कर दिया गया, क्योंकि उनके सामने कोई उम्मीदवार था ही नहीं, किसी ने नामांकन किया ही नहीं, जिन्होंने किया भी उन्होंने वापस ले लिया। ये एक अच्छी तस्वीर और अच्छी कहानी जरूर बयां करती हुई। और जैसा आपने जिक्र किया कि छियासठ फीसदी से ज़्यादा मतदान अब तक हो चुका है, आधा घंटा अभी भी बचा है और तकरीबन सात बजे तक, पौने सात बजे तक फुल परसेंटेज सबके सामने आ जाएगी कि कितनी परसेंट वोटिंग हुई है। तो कुल मिलाकर अगर आप इस पूरे के पूरे पहले फेज के इन चुनावों को देखेंगे तो आप कह सकते हैं कि शांतिपूर्ण ढंग से, सुसज्जित तरीके से ये चुनाव करवाए गए हैं। छुटपुट कुछ घटनाएं एक से दो जगहों पर देखी गई, अगर आप उन्हें छोड़ दें। जी
हम्म, चलिए राज बने रहिएगा हमारे साथ। रुख करते हैं दीपक गौतम का। दीपक, आपकी ही जो आपने पहले लाइन कही थी उसी से शुरुआत करना चाहूंगी कि पहले मतदान फिर जलपान। अब तो सिर्फ आधे घंटे का समय रहा है।
बिल्कुल आधे घंटे का समय रहा है, लेकिन ये समय बहुत है। लोगों को ये समझना पड़ेगा कि इस आधे घंटे में वो मतदान कर सकते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो इंतज़ार करते हैं, हमने आमतौर पर देखा है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अंत समय का इंतज़ार करते हैं, क्योंकि उन्हें उम्मीद ये होती है कि भीड़ भाड़ से वो कहीं ना कहीं बच जाएंगे, लास्ट के समय में भीड़ भाड़ नहीं होगी, इसलिए वो इंतज़ार करते हैं। अब जो लोग घर पर बैठे रह गए हैं, जिन लोगों ने मतदान नहीं किया है, हम उनसे अनुरोध दोबारा करते हैं कि आप जाइए, निकलिए घर से बाहर, अपने अपने पोलिंग स्टेशन पर पहुंचिए और वहां जाकर मतदान कीजिए, क्योंकि ये मतदान आपकी सबसे बड़ी ताकत है। लोकतंत्र का सबसे बड़ी खूबसूरती अगर कोई है तो इस मतदान में ही है। आप ही को तय करना है कि आपके इलाके का विकास कैसे होगा, आप ही को तय करना है कि आपके इलाके का विकास कौन करेगा। अगर पिछले वाले से कोई नाराजगी है तो नया उम्मीदवार आपके सामने है, आप ही को यह तय करना है। और जैसा कि हमारे वरिष्ठ सहयोगी राज बता रहे थे कि आमतौर पर होता यह है कि समय छः बजे तक है, छः बजे तक मतदान होना है, लेकिन जो लोग छः बजे तक लाइन में लग जाते हैं, एक लाइन लगी होती है मतदान केंद्र के बाहर, उस लाइन में अगर छः बजे तक कोई लग गया है तो उन लोगों को पूरी तरह वोट कास्ट करने का मौका मिलता है। इस बात की पूरी तैयारी की जाती है कि छः बजे के बाद कोई उस लाइन में ना लगे, लेकिन अगर छः बजे के पहले यानी कि पाँच बजकर अट्ठावन मिनट, पाँच बजकर सत्तावन मिनट पर भी आप उस लाइन में लग गए हैं तो आपको वोट कास्ट करने का मौका मिलेगा। तो ये सोचकर घर में कम से कम मतदाता ना रहे कि समय हो जाएगा, जब तक पहुँचेंगे तब तक हो सकता है उनका वोट कास्ट ना हो पाए, किसी वजह से कहीं फंसे हुए थे, अपने किसी काम में थे, घर से निकलिए, वोट कास्ट कीजिए, क्योंकि वोटिंग स्टेशन जो है, पोलिंग स्टेशन जो है वो आपका इंतज़ार कर रहा है। और बिल्कुल वही बात, वो सुबह की बात थी कि पहले मतदान और अब जलपान, और मुझे लग रहा है कि अब आपको जब रात में घर में घुसना है तो उससे पहले भाई एक बार मतदान कर आइए, क्योंकि फिर आपको अगले पाँच साल बाद ये मौका मिलेगा और ये मौका बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपने इस मौके को गंवाया तो इसके बाद अगले पाँच साल तक आप ये सोचेंगे कि काश मैं मतदान कर देता, काश मैं अपने किसी पसंदीदा उम्मीदवार के पक्ष में वोटिंग कर देता तो मेरे इलाके की हालत सुधर सकती थी।
जी।
तो ये पछतावे का मौका ना मिले, इसके लिए ज़्यादा बेहतर ये है कि आप जाइए और पोलिंग स्टेशन पर जाकर मतदान कीजिए। जी।
जी दीपक, आप बने रहे हमारे साथ। हमारे साथ राज भी जुड़े हुए हैं। राज, बात करूंगी क्योंकि दीपक ने कहा कि ये मौका जो है दोबारा पांच साल बाद मिलेगा, इस मौके का इंतजार पांच साल बाद आएगा, तो ऐसे में जिन बूथों पर बहिष्कार किया गया है उनका क्या होगा?
आ, बिल्कुल देखिए, जिनका बहिष्कार कर दिया गया उनमें जींद ज़िला रहा और नारनौल रहा, तो इन दो जगहों पर प्रोमिनेंटली जो है वो विरोध किया गया है और विरोध के स्वरूप वहाँ पर वोटिंग नहीं की गई है।
जी।
लेकिन जब इस तरीके का विरोध होता है और उसके बाद ऐसी ऐसी कोई प्रक्रिया तो नहीं कि वहाँ पर दोबारा वोटिंग करवाई जाए, लेकिन अगर इस पर विचार किया जाए तो एक बुरा सुझाव ये नहीं कहा जाएगा। कहा जा सकता है कि अगर इन जगहों पर वोटिंग करवाने के कोई चांसेस हों, उन लोगों को मना लिया जाता है और वो वोट करते हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ लोकतंत्र के लिहाज से हो सकती है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर कहा जाता है कि आंकड़े आपको जिताते तो नहीं, लेकिन ये जताते हैं कि किसमें कितना दम है जीतने का, या फिर आप कहें कि जब आंकड़े कोई आपके सामने आते हैं तो फिर वो आगे की कहानी को बखूबी बता जाते हैं कि आने वाला भविष्य कैसा होने वाला है। अब जब आपकी वोटिंग परसेंटेज 65% से ऊपर जा चुकी है तो इससे एक बात तो साफ कि जो लोग वोट देने के लिए जाते हैं उनमें Haryana में कम से कम ये ललक तो है कि वो अपने पसंदीदा कैंडिडेट को चुनना चाहते हैं। ऐसे में आप ये कह सकते हैं कि जब आने वाले वक्त में फेज़ वन, टू और थ्री के चुनाव खत्म होंगे और 2024 की तैयारी में पार्टियां जुटेंगी तो उनके जहन में एक चीज़ होगी कि अगर छोटी आ, सरकार के लिए लोग वोट डालने के लिए आ रहे हैं, यानी वो आंकड़ों के जरिए लोग जता रहे हैं हुक्मरानों को और विपक्ष में बैठे लोगों को कि हम पूरा इंटरेस्ट शो कर रहे हैं और आपको अपने काम के दम पर ही हमसे वोट मांगनी है। तो ऐसे में लोग जो छोटी सरकार के लिए इंटरेस्ट शो कर रहे हैं, ये एक मैसेज है आ, सरकार के लिए भी, विपक्ष के लिए भी और और पार्टियों के लिए भी कि हम बड़े चुनाव में तो लाजमी तौर पर वोट करेंगे अगर हम छोटी सरकार बनाने के लिए वोट कर रहे हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि छोटी सरकार जब बनती है तो वहां पर गांव देहात हर जगह से लोग अपने मत का इस्तेमाल करते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोग अच्छी आप कह सकते हैं कि संख्या में पहुंचे और उन्होंने वहां पर पहुंचकर अपने मत का इस्तेमाल किया। तो आने वाले वक्त के लिए सभी राजनेताओं को तैयार रहना होगा कि लोग कमर कस चुके हैं और वो भी लाजमी तौर पर कमर कस रहे हैं, लेकिन लोगों को रिझाने के लिए अब सिर्फ खोखली बातें नहीं चलेगी, काम करके दिखाना होगा। जी।
बिल्कुल काम करके दिखाना होगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद राज तमाम चर्चा के लिए।